देखो, श्रद्धा आपके भीतर एकदम जागृत होगी तो तत्काल आपके ऊपर उपदेश का प्रभाव होगा। श्रद्धा में न्यूनता होगी तो फिर तो 24 घंटे पास में रह जाओ, फिर भी कोई असर पड़ने वाला नहीं। पूज्य पंडित जी महाराज कहते थे, पंडित श्री गया प्रसाद जी महाराज, गिरिराज जी वाले पंडित जी, कि साधक की सबसे बड़ी संपत्ति है श्रद्धा। लोभी जैसे धन को सुरक्षित रखता है, ऐसी साधक को अपनी श्रद्धा को सुरक्षित रखना चाहिए। लोभी जैसे निरंतर धन को बढ़ाने के प्रयास में लगा रहता है, ऐसे ही साधक को अपनी श्रद्धा को निरंतर बढ़ाना चाहिए। श्रद्धा कैसे घटती है और श्रद्धा कैसे बढ़ती है? दोष दृष्टि से श्रद्धा घटती है, गुण दोष से श्रद्धा बढ़ती है। और ये दोष दृष्टि तब तक नहीं मिटती है जब तक आपकी भगवत बुद्धि नहीं हुई है। इसलिए अपने श्रद्धेयों के प्रति जीव बुद्धि का त्याग करो, उनके प्रति भगवत बुद्धि करो, ये बात इसीलिए कही गई। भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी को कह रहे हैं, आचार्यम माम बीजानीयात नाव मन्येत करिचित, ना मर्त्य बुद्धिया सूये तो सर्वदेव मयो गुरु। आचार्य को मेरा स्वरूप समझो, मरण धर्मा मनुष्य मत मानो, उनका कभी अवमान ना, उनकी, उनका तिरस्कार मत करो। प्रतिकूल से प्रतिकूल व्यवहार करने पर भी तिरस्कार मत करो, क्योंकि वह मेरा स्वरूप है। हमको ये बात बिल्कुल पक्की हो गई अपने मन में, इसमें इसमें अणुमात्र कहीं संदेह नहीं रह गया। श्रद्धा को सुरक्षित रखने का एक ही साधन है, जो भी आपके, आपका श्रद्धेय है उसे व्यक्ति मत मानो, उसे भगवान मान लो। गौ, संत, ब्राह्मण। अब देखो, लोग कहते भैया हमारी तो श्रद्धा बिल्कुल खत्म हो गई, काय के साधु काय के ब्राह्मण, कहते हैं कि नहीं? पहले हम बहुत श्रद्धा करते थे, अब हमारी श्रद्धा समाप्त हो गई।
द्रौपदी के पांच पांच पुत्रों की हत्या अश्वत्थामा ने कर दी सोते हुए, और उन पांच पुत्रों के मृतदेह बिना सिर के धड़ सामने पड़े हैं। और अश्वत्थामा को अर्जुन ने बांध कर द्रौपदी के चरणों में उपस्थित किया। द्रौपदी ने कहा, मुच्यता मुच्यता मेष ब्राह्मणो नितरां गुरु, छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो इसको, ये ब्राह्मण है, ये तो सबका गुरु है। वो केवल ब्राह्मण नहीं, सएस भगवान द्रोणा प्रजा रूपेण वर्तते, ये साक्षात द्रोणाचार्य हैं जिनकी कृपा से आपने अस्त्र शस्त्रों का ज्ञान प्राप्त किया है। आप इसको मार देंगे तो मेरे मरे हुए पुत्र जीवित नहीं हो जाएंगे। मैं क्षत्राणी हूं, अपने पांच पुत्रों की मृत्यु के कष्ट को सह सकती हूं, पर इसकी मां ब्राह्मणी है जिसके आपने चरण पूजे हैं, माता कहकर चरण पूजे हैं, उसके पुत्र को मार दोगे आप तुम लोग तो ब्राह्मणी कहेगी, रो रो कर कहेगी इसकी माता गौतमी कि मेरे पति को तो पहले ही इन दुष्टों ने छीन लिया, एकमात्र पुत्र था उसको भी हमारे हाथ से छीन लिया। और जब कोई ब्राह्मण अथवा ब्राह्मणी दुखित होकर, अनाथ होकर किसी राजा के राज्य में रुदन करते हैं, उस राजा का समूल विनाश हो जाता है। इस रहस्य को तुम लोग भूल गए हो क्या? प्रणाम करो, ये द्रोणाचार्य हैं। और ननाम अश्रुमुखी द्रौपदी ने अपना मस्तक भूमि पर रखकर कहा, हे ब्राह्मण देवता, हे भगवान, आप क्षमा करें, मेरे पतियों पर क्रोप कोप न करें। भगवान श्री कृष्ण का हृदय भराया, भगवान के नेत्र भराए। भगवान ने कहा, द्रौपदी तुमने हमको जीत लिया, आज मैं बिक गया तुम्हारे भाव पर। हा? क्यों? सगुण उपासक परहित निरत नीति दृढ़ नेम, ते नर प्राण समान मम, जिनके द्विज पद प्रेम। तुम मुझे प्राणों से प्रिय हो, क्योंकि इतनी प्रीति। अब देखो, उसे हत्यारा नहीं दिखाई पड़ रहा है, उसे आतताई नहीं दिखाई पड़ रहा है, उसे ब्राह्मण दिखाई पड़ रहा है। आपकी श्रद्धा, श्रद्धा का लाभ आपको मिलेगा। हमारे में श्रद्धा के योग्य गुण नहीं है, वह हम भोगेंगे उसका परिणाम। पर यदि आपकी श्रद्धा है, उसका लाभ आपको तत्काल मिल जाएगा। श्रद्धा मयो यंग पुरुषः यो यच्छ्रद्धा स एव सः।
श्रद्धा से लाभ, श्रद्धा बिना धर्म नहीं होई, सात्विक श्रद्धा धेनु सुहाई। श्रद्धा हमारे में नहीं है, करते रहो हवन, कुछ नहीं मिलेगा। अश्रद्धया हुतम दत्तम तपस्तप्तम कृतम चयत। कृतम चेत माने कुछ भी बिना श्रद्धा के आपने किया तो असत इत्युच्यते पार्थ, हे अर्जुन वह असत है, वो सब विनाशी है, ना उसका यहां कोई फल मिलने वाला है और न परलोक में मरने के बाद फल मिलने वाला है। इसलिए सबसे ऊंची पूंजी श्रद्धा है। और ये श्रद्धा क्या है, श्रद्धा उत्पन्न कैसे होती है? श्रद्धावान साधु पुरुषों के संग से श्रद्धा उत्पन्न होती है। और हमसे कोई पूछे तो हम तो यही कहेंगे, श्रद्धावान का संग सत्संग है और श्रद्धा शून्य का संग कुसंग है। देखो, श्रद्धा शून्य व्यक्ति कुछ भी न कहेगा तो भी आप यदि उसका संग करते हैं तो आपकी जिसमें श्रद्धा है उसके प्रति आपको दोष दृष्टि शुरू हो जाएगी। श्रद्धा का प्रमाण क्या है कि हमारे भीतर श्रद्धा है? यदि दोष दिख रहे हैं तो श्रद्धा नहीं है, और दोष दिखना बंद हो गए तो श्रद्धा है। सिद्धा, श्रद्धा की सिद्धावस्था क्या है? श्रद्धा की सिद्धावस्था है सब कुछ भगवान है। अब देखो, सर्वम खल्विदम ब्रह्म, ये वेद वचन है, इसमें हमारी श्रद्धा उत्पन्न हो गई और हमने मान लिया तो सब खत्म हो गया कि नहीं? हमारे पूज्य गुरुदेव भगवान श्री भक्तमाली जी ने अपने संपूर्ण जीवन में किसी को बुरा नहीं माना। कहते मेरी दृष्टि में न कोई चोर है, न कोई बदमाश है, कोई दुष्ट नहीं, कोई पापी नहीं। क्यों? उनकी दृष्टि में सब भगवान है, ये सब कहां से होंगे उनकी दृष्टि में? इसलिए बड़े से बड़े अपराध को भी वे पहले तो सुनते ही नहीं, त्याग नहीं करते। बोलो भक्तवत्सल भगवान की।